Hi guys welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपने smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है, उसके बाद आपका बहुत ज़्यादा hairfall हो रहा है तो मैं आपको फाइव वेज बताऊंगी जिससे आप पांच तरीके से अपना जो hairfall होगा वो control कर सकते हैं। कुछ हैक्स और फाइव tips मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अगर बहुत ज़्यादा आपके बाल टूट रहे हैं तो आप इन हैक्स को और tips को ज़रूर फॉलो करके देखिए। वीडियो हेल्पफुल लगेगी, वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, आप मेरे बाल देख सकते हो, मुझे सिक्स मंथ हो चुके हैं smoothening करवाए हुए। तो smoothening के रिलेटेड मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोस अपने चैनल पे शेयर की है, बट आप मेरे बालों की लेंथ देख सकते हो, मेरे बालों में शाइनिंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मैं अपने बालों की कैसे केयर करती हूँ उसके रिलेटेड मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियोस अपने चैनल पे शेयर की है। अगर हम smoothening करवा लेते हैं उसके बाद हमारा जो hairfall बहुत ज़्यादा होना स्टार्ट हो जाता है, जिसके कारण हम हमारे जो बाल होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा थिन हो जाते हैं। जब हम कॉम्बिंग कर, करते हैं बहुत ज़्यादा बाल हमारे टूटते हैं। तो आपको अच्छी remedies अपने बालों पर ट्राई करनी चाहिए, अच्छे प्रोडक्ट्स अपने बालों पे यूज़ करने चाहिए। अगर आप hairfall से काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि फाइव वेज़ और हैक्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिससे smoothening अगर आपने करवा ली हुई है उसके बाद भी आपके बाल इतनी ज़्यादा हेल्थी रहेंगे, लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग रहेंगे, hairfall बहुत ज़्यादा कम आपका होगा। 95% तक आप hairfall को control कर सकेंगे, एक भी बाल आपका नहीं टूटेगा। अगर आप पांचों में से कोई भी रेमेडी जो कोई भी हैक अपने बालों पर ट्राई कर लेंगे, बाल बहुत ज़्यादा आपके हेल्थी रहेंगे। तो फ्रेंड्स, जो फर्स्ट हैक है उसमें मैं आपको बता रही हूँ कि आपको कोई भी हेयर पैक ज़रूर अपने बालों पे लगाना है। ये मेरे पास आप देख सकते हो रीठा, आंवला और शिकाकाई पाउडर है। इन तीनों को मिक्स करके आप कर्ड में मिक्स करके अपने बालों पे लगाएंगे। नहाने से आधा घंटा पहले भी अगर आप इसको लगा लेंगे रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे मिलेंगे। Smoothening के बाद कौन सा पैक अप्लाई करें उसकी वीडियो भी मैंने अपने चैनल पे शेयर की है। तो नहाने से आधा घंटा पहले अगर आपने smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई हुई है तो आप ज़रूर कोई हेयर पैक अपने बालों पे लगाएं। इन टिप को आप ज़रूर फॉलो करके देखिए, क्योंकि अगर बाद में आप अपना हेयर वॉश करेंगे, पहले अगर पैक लगा लेंगे, ऐसा करने से आपको रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा मिलेगा। तो आधे घंटे पहले आप कोई भी हेयर पैक अपने बालों पे या कोई हेयर मास्क अगर आप लगाएंगे, जो आपके बाल होगो बाल होगे इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे, hairfall होना आपका 95% तक control हो जाएगा। सेकंड टिप मैं आपको देना चाहूँगी, कोई भी हेयर मास्क अगर आप लगाते हैं, वीकली हेयर मास्क लगा सकते हैं। अगर आप वीकली नहीं लगा सकते, फिफ्टीन डेज़ में एक बार हेयर मास्क या हेयर स्पा ज़रूर अपने बालों पे करें।
हेयर स्पा में या हेयर मास्क में आप दो विटामिन ई के कैप्सूल अगर ऐड करके लगाएँगे तो बाल इतने ज़रा healthy and long and strong होंगे। जो रफनेस होती है, जो हमारे बालों की लेंथ में होती है, वो इतनी ज़्यादा आपकी कम हो जाएगी। आप देख सकते हो जो ये वाला मास्क है ऑलमोस्ट मेरा फिनिश हो चुका है। ये जो मास्क है बहुत ज़्यादा अच्छा है, अफोर्डेबल है, गुड क्वालिटी का है। तो आप ये बायोलाज का मास्क ट्राई कर सकते हैं। इसमें दो विटामिन ई के कैप्सूल अगर ऐड करके बालों में अपने लगा लेंगे, इतने ज़रा शाइनी एंड सॉफ्ट आपके बाल हो जाएंगे। सबसे बड़ी हम गलती कर लेते हैं कि जब हमारा hairfall होना होता है, बहुत ज़्यादा hairfall होना स्टार्ट हो जाता है, तो हम कोई हर्बल शैम्पू ट्राई करने लगते हैं, बट आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपने smoothening rebonding करवाई है, आपको कोई हर्बल शैम्पू वगैरह यूज़ नहीं करना है। आप बायोलाज का शैम्पू यूज़ करें, मैट्रिक्स का शैम्पू यूज़ करें, या लॉरियल की प्रोडक्ट्स आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम प्रोफेशनल प्रोडक्ट यूज़ करेंगे तब हमारे बाल बहुत ज़्यादा हेल्थी रहेंगे। फोर्थ टिप मैं आपको देना चाहूँगी, ऑयलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई भी light weight oil vitamin E के कैप्सूल आलमंड ऑयल में आप मिक्स करके लगा सकते हैं, निहार का ऑयल ट्राई कर सकते हैं। ऑयलिंग वन मंथ के बाद आप ज़रूर स्टार्ट कर दीजिए करनी, क्योंकि जितनी अच्छे से हम बालों को हाइड्रेशन देंगे, मॉइस्चराइजेशन प्रोवाइड करेंगे, ऑयलिंग करेंगे, उतने ज़रा बाल बहुत ज़्यादा अच्छे आपके रहेंगे, हेल्थी रहेंगे। hairfall होना बहुत ज़रा आपका कम हो जाएगा। अगर वन ईयर भी हो जाएगा आपकी smoothening को तो आपके बाल बहुत ज़्यादा अच्छे स्ट्रेट हेल्थी रहेंगे। तो मैं भी खुद ऑयलिंग करना मैंने स्टार्ट कर दिया था वन मंथ के बाद। मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट भी आते हैं कि हम कौन सा ऑयल अप्लाई करें। कोई भी लाइट वेट ऑयल आप ले सकते हैं, almond oil, coconut oil, mustard oil, जो भी आपको सूट करता है। हर्बल ऑयल भी ट्राई कर सकते हैं, बट वो लाइट वेट होना चाहिए। इन बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें अगर आपने smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है। पांचों टिप में से अगर आप एक भी टिप फॉलो कर लेंगे, बहुत ज़्यादा बाल आपके हेल्थी रहेंगे। अगर smoothening rebonding करवाई है, हेयर केयर रूटीन में सीरम को ज़रूर अपने ऐड कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स सीरम अगर हम बालों पे नहीं लगाते हैं, फ्रीजी हो जाएंगे आपके बाल, स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम हो जाएगी आपको, थिन हो जाएंगे आपके बाल। हेयर केयर रूटीन में सीरम को ज़रूर आपको ऐड करना है। आप लॉरियल का ले सकती हैं, स्ट्रीक्स का ले सकती हैं, कोई भी हेयर सीरम आप ट्राई कर सकती हैं जो आपको अफोर्डेबल लगे, सूट करे। सीरम लगाने के बाद अगर हम कोई भी हेयर स्टाइल करते हैं, उसकी लुक बहुत ज़्यादा अच्छी आती है, बाल काफ़ी ज़्यादा शाइनी लगती हैं, हेल्थी लगती हैं, लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग रखते रखते हैं। एंड जो बालों hairfall होता है वो 95% तक आपका control भी हो जाएगा अगर आप हेयर केयर रूटीन में सीरम को ऐड कर लेंगे। कोई भी हेयर स्टाइल भी आप बना सकते हैं। बाद में ज़रा टाइटली बालों को नहीं बांधना है, कोई हेयर स्टाइल ज़रा टाइटली नहीं करना है, पॉनीटेल करनी है, स्क्रंचीज़ यूज़ करने हैं। काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ में मैंने आपको बताया कि स्क्रंचीज़ ही आपको यूज़ करने हैं। ओनली टेन रुपीज़ में लोकल स्टोर में आपको मिल जाएगा। तो आपको ऐसे स्क्रंचीज़ यूज़ करनी है और आप अपने सूट के साथ मैचिंग स्क्रंचीज़ ले सकते हैं, टेन रुपीज़ में आपको मिल जाएगा।
जितना ज़्यादा आप अपने बालों को खुला रखेंगे तब भी आपका hairfall हो सकता है। ज़्यादा बालों को खुला भी नहीं रखना है। लो पोनी टेल कर लेनी है, ज़्यादा हाई पोनी टेल भी नहीं करनी है। ऐसे स्क्रंचीज़ यूज़ करने हैं। इन बातों को आप ज़रूर ध्यान रखें। अगर आप हेल्थी लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग बाल रखना चाहते हैं, hairfall को 95 परसेंट तक control करना चाहते हैं, पाँचों में से कोई भी टिप आप ज़रूर फॉलो करके देखिए। अगर आपने smoothening करवाई है, रिबॉन्डिंग करवाई है, चाहे आपने कैरेटिन करवाया है, तो पाँचों में से कोई भी आप टिप ज़रूर फॉलो करें। अगर बहुत ज़्यादा आप hairfall से परेशान हैं, वन मंथ आपका हो चुका है smoothening को, तो ऑयलिंग करना स्टार्ट कर दें। ऐसे वाले रबर बैंड्स आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने हैं जिससे आपके बहुत ज़्यादा बाल टूटें, hairfall आपका बहुत ज़्यादा हो। तो इन बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें। जो बालों की लेंथ होती है उसको अच्छे से मॉइस्चराइजेशन प्रोवाइड करें, ऑयलिंग करें, हेयर सीरम यूज़ करें। तो आप देख सकते हो मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ, मेरे बालों की लेंथ काफ़ी ज़रा अच्छी है, लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग है मेरे बाल। मैं इन तरीके से ही इन तरीकों से ही अपने बालों की केयर करती हूँ। पांचों में से मैं कोई भी टिप फॉलो कर लेती हूँ तो और मेरे बाल बहुत ज़्यादा अच्छे रहते हैं, हेल्थी रहते हैं। अगर आप भी बहुत ज़्यादा अच्छे बाल पाना चाहते हैं smoothening और रिबॉन्डिंग करवाने के बाद, इन पांचों में से कोई भी टिप आप फॉलो करें। आप कोई भी हेयर मास्क यूज़ करें, कोई हेयर पैक यूज़ करें, अपने बालों पे ऑयलिंग करें, अच्छे से अपने बालों की केयर करें, अच्छा शैम्पू, अच्छा मास्क, अच्छा सीरम यूज़ करें। अपने बालों को सुखाने के लिए ऐसे ड्रायर वगैरह का यूज़ ना करें। मैं आपको वीडियो में ये दिखा रही हूँ कि ऐसे ड्रायर्स आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने हैं अपने बालों को ड्राई करने के लिए। सिंपली ही अपने बालों को ड्राई करना है। इससे आपकी जो अगर हम अपने बालों को ज़्यादा ड्राई करेंगे तो हमें स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम हो सकती है। इन बातों का ज़रूर ध्यान रखें। वीडियो अच्छी लग रही है वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब। Thank you, bye.